जय हिंद दोस्तों, Tyagi Trading Tips में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं दो शेयर के बारे में बात करेंगे जिनके Q2 के रिजल्ट्स आए हैं। साथ ही हम यहाँ पर बात करने वाले हैं स्ट्राइक्स, यानी कि एक तारीख को आपने देखा था, एक अक्टूबर को ईरान के द्वारा अटैक किया गया था। किस पर? इजराइल पर 200 रॉकेट दागे गए थे। उस समय इजराइल ने बोला था मौके समय के अकॉर्डिंग हम भी दोबारा से स्ट्राइक करेंगे, लेकिन बदला जरूर लिया जाएगा। यानी कि बदला ले लिया गया है, स्ट्राइक कर दी गई है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि अब डायरेक्ट अभी तक आप देख रहे थे कि इजराइल लगातार हिजबुल्लाह हमास से लड़ाई कर रहा था, लेकिन इनडायरेक्टली ईरान ही लड़ाई कर रहा है। देखिए, अगर बात करें यहाँ पर कि कौन इनको हथियार दे रहा है, तो हथियार सिर्फ एक इंसान दे रहा है। यानी कि लड़ाई को कौन नहीं चाहता, कौन नहीं चाहता कि रुकनी चाहिए? ईरान। ईरान बिल्कुल नहीं चाहता है कि लड़ाई रुकनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इजराइल पर लगातार अटैक हो रहे हैं। हमास पाँच पाँच हजार रॉकेट एक एक साथ दाग चुका है, मतलब कि इजराइल को ख़त्म करने का पूरा प्लान करके बैठा हुआ है ईरान, ठीक है। तो जो समझ चुका है कि मेरे मारने की पूरी तैयारी करके बैठा हुआ है, मुझे चाहता ही नहीं है कि मैं ज़िंदा रहूं, तो समझिए कि क्या लड़ाई आगे बढ़ेगी या यहीं रुकेगी, इस बात को समझिए। देखिए, लड़ाई तब तक रुकने वाली नहीं है जब तक कि ईरान शांत नहीं होता है। ईरान शांत नहीं होता है। और कहीं से भी क्या एक परसेंट आपको लग रहा है कि ईरान कहीं शांत है? अगर शांत है तो पाँच हज़ार रॉकेट क्यों दागे? किसने? हमास ने। फिर दोबारा से एक तारीख को क्यों इतनी बड़ी स्ट्राइक हुई? ठीक है, हिजबुल्लाह लगातार कहाँ से इतने सारे हथियार लेकर आ रहा है? ठीक है, तो ये लड़ाई देखिए अनुमानतः तो यही कही जा रही है कि ये छोटी-मोटी लड़ाई चलती रहेगी, लेकिन छोटी-मोटी चीज़ चिंगारी कब बड़ी हो जाए आप अनुमान इस चीज़ का नहीं लगा सकते। सबसे बड़ा तो कारण यही है कि इजराइल पर इतने बड़े-बड़े जो अटैक हुए हैं, इसका सीधा सा मतलब ये है कि पूरे देश को ख़त्म करने की प्लानिंग है, पूरे देश को ख़त्म करने की प्लानिंग है, इस चीज़ को आप समझिए। तो दोस्तों, यहाँ पर जो बदला लिया गया है इजराइल के द्वारा, स्ट्राइक की गई है ईरान पर लगभग 100 जेट, यानी कि फाइटर जेट से, जो कि फाइटर जेट्स भी कौन से थे, बिल्कुल अभी हाइब्रिड वैरायटी के कौन थे, फाइटर जेट, ठीक है। फाइटर जेट वो भी इस तरीके के कि अगर उनको रडार से देखने की कोशिश की जाए तो वो छोटा सा कोई एक कह सकते हैं कि चिन्ह की तरह नजर आएगा, एक छोटा स्पॉट नजर आएगा आसमान के अंदर। आप उसको ट्रैक ही जल्दी से नहीं कर पाते कि वो इस तरीके की उसकी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल उसके अंदर किया गया है। घुस गए वो अंदर की साइड में, ईरान के ईरान के अंदर की साइड में घुसने के बाद उन्होंने लगभग 20 स्पॉट पर 20 जगह टारगेट किया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग अभी जो जानकारी मिल रही है, देखिए न्यूज़ के अंदर जानकारी कम ही मिलती है, अगर लगभग 20 लोग मर जाएं तो चार ही लोग दिखाए जाते हैं। तो फोर ईरानियन के सोल्जर किल्ड हुए हैं by Israel air strike. Hezbollah ने तुरंत लॉन्च कर दिए, क्या हिजबुल्लाह ने तुरंत लॉन्च कर दिया drone strike on Israel airbase पर अटैक कर दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या था, दो चीज़ें थी कि इजराइल अपना बदला ले रहा है, ठीक है, अब उधर की साइड से कोई एयर स्ट्राइक नहीं हो, किसी तरह का कुछ भी एक्शन ना देखने को मिले, लेकिन हिजबुल्लाह ने तुरंत छोड़ दिया। इसका मतलब ये है कि लड़ाई कहीं से भी किसी भी एंगल से ख़त्म होने का अभी नाम नहीं ले रही है। और कोई भी लड़ाई तभी ख़त्म होती है जब उसका पूरा पीक ना निकल जाए, उसके अंदर पूरा निचोड़ ना निकल जाए, जब तक बड़ा बड़ा नुकसान देखने को ना मिल जाए तब तक लड़ाई भी ख़त्म नहीं होती है। जब तक हथियार रहेंगे, जब तक इन लोगों को हथियार की सप्लाई होती रहेगी, ये लड़ाई रुकने वाली नहीं है। या बड़ा नुकसान तब तक नहीं होता है, ये लड़ाई रुकने वाली नहीं है। अब कहाँ पर अटैक होने लगे हैं? मिलिट्री बेस पर। कहाँ पर अटैक होने लगे हैं? ऐसे सेंसिटिव इलाकों पर जहाँ पर नहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हो सकता है, देखिए अभी आप देख रहे हैं धीरे धीरे ईरान डायरेक्टली और इजराइल डायरेक्टली अटैक कर रहा है, दोनों देशों के बीच में अब अटैक होता हुआ नजर आ रहा है। अब ये लड़ाई आगे बढ़ भी सकती है, ये लड़ाई आगे बढ़ भी सकती है, ठीक है, हो सकता है। देखिए यहाँ पर पहला अटैक किया ईरान ने, ठीक है, समझ में आता है, उसने बोला कि मैं अटैक करूंगा, इसने अटैक कर दिया, ठीक है। अब इन्होंने भी यहाँ पर अटैक कर दिया है एयर स्ट्राइक से, ठीक है। एक ऐसे इलाके में किया, ठीक है, जहाँ पर सेंसिटिव बिल्कुल इलाका है, ठीक है, तो डरने का तो किसी का कोई मतलब ही नहीं है। अब यहाँ पर देखना यह है कि अब आगे क्या होता है, क्या यहीं पर मामला दब जाता है? अगर यहीं पर दब जाता है तो मार्केट के लिए बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर पूरी दुनिया यही कह रही है कि बस इस युद्ध को यहीं पर शांत कर दो, यहीं पर बंद कर दो, बड़ी बर्बादी हो चुकी है, ठीक है। होता क्या है कि इस युद्ध से, क्योंकि डायरेक्टली किससे लड़ाई हो रही है, ईरान से लड़ाई हो रही है, और ईरान से लड़ाई होने के बाद क्या होता है, सीधा सीधा एक ही चीज़ पर होता है कि कहीं क्रूड वाले इलाकों में, रिफाइनरी वाले इलाकों में अगर बम ब्लास्ट हो जाता है तो ये ग्लोबली बड़ी दिक्कत हो सकती है। अगर क्रूड पर थोड़ा सा भी इम्पैक्ट आता है, रिफाइनरी को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचाई जाती है, तो फिर सीधा सीधा इम्पैक्ट ग्लोबली पहुंचेगा। और क्रूड ऐसा ना हो कि एकदम से हाई लेवल पर पहुंच जाए। हाई लेवल पर पहुंचने का मतलब जो चीज़ें भी आप इंडिया के अंदर देख रहे हैं, क्रूड महंगा होगा, कितनी गाड़ियाँ चल रही हैं, कितना क्रूड की रिक्वायरमेंट, डीजल पेट्रोल की रिक्वायरमेंट, ऐसा कोई घर है जहाँ पर डीजल पेट्रोल की रिक्वायरमेंट ना हो, कोई एक ऐसा एरिया जहाँ पर डीजल पेट्रोल की रिक्वायरमेंट ना हो। रोड पे आप खड़े हो जाइए थोड़ी देर के लिए, आपको समझ में आ जाएगा कि डीजल पेट्रोल की रिक्वायरमेंट कितनी है। ट्रांसपोर्ट का सारा इधर से उधर को जाना सामान, ठीक है, वो किससे होता है? सीधा डीजल पेट्रोल से। अगर क्रूड के रेट बढ़ते हैं तो महंगाई और ज़्यादा बढ़ जाएगी, खाने पीने की चीज़ें, सब्जियां तक सारी महंगी होती हुई नजर आएंगी, ठीक है। तो आपको ये बात सारी समझ में आ जानी चाहिए। आप कह रहे हैं, आप कहेंगे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल का भी तो ज़माना चल रहा है। देखिए अभी उतनी स्पीड से नहीं चल रहा। आप रोड पर अगर कैलकुलेट करोगे तो 100 गाड़ियां अगर निकल गई हैं तो उसमें 2 3 4 5 गाड़ियां ही आपको दिखाई देंगी इलेक्ट्रिक व्हीकल वाली, लेकिन ज़्यादातर आपको डीजल पेट्रोल गैस वाली। देखिए किसी भी इंसान के लिए एकदम गाड़ी चेंज करना आसान नहीं होता। अगर किसी में है, किसी के पास अभी बाइक है तो दूसरा स्कूटर इलेक्ट्रिक व्हीकल लेना बड़ा मुश्किल है उसके लिए, क्योंकि महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, लोगों के अपने खर्चे नहीं निकल पा रहे हैं। तो अब सबसे बड़ा पॉइंट यहाँ पर यही निकल कर आ रहा है कि ग्लोबली तो इम्पैक्ट पड़ेगा, और किसी भी चीज़ का ग्लोबली इम्पैक्ट पड़ता है तो मार्केट गिरते हैं, ठीक है। और ख़ासकर इंडिया के अंदर तो अभी आप देख रहे हैं कि विदेशी निवेशक रुकने का नाम ही नहीं ले रहे। 1 लाख करोड़ का माल अभी तक बेच चुके हैं एफ आईज, 1 लाख करोड़ का माल अभी तक बेच चुके हैं क्वार्टर महीने के अंदर, एक, एक मंथ के अंदर, क्वार्टर नहीं एक मंथ के अंदर। अभी तक पहले ऐसा कभी हुआ ही नहीं है, एक मंथ के अंदर इतना बड़ा माल इन्होंने बेचा हो। समझ में बात आ रही है? तो ये बड़ा पैनिक वाला बड़ा माहौल ही खराब है। एक तो ग्लोबली इतनी टेंशन, उधर से एफ आईज इतना माल बेच रहे हैं, तीसरा यहाँ पर अभी क्वार्टर टू के रिजल्ट आ रहे हैं। चलिए क्वार्टर टू के रिजल्ट अगर ख़राब आ जाते हैं समझ में आएगा, लेकिन गिरावट यहाँ से और ज़्यादा बड़ी नहीं हो पाएगी उन शेयर्स के अंदर, क्योंकि ऑलरेडी क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद अगर ख़राब आते हैं तो गिरावट तो ऑलरेडी हो चुकी है। लेकिन दिक्कत ये है कि पिछले दो साल में एक तो भयंकर तेज़ी बनी है, ठीक है, तो इंडियन मार्केट के लिए एक थोड़ा सा पैनिक वाला माहौल यहाँ पर है। तो फिलहाल आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है जी। आगे लड़ाई होगी क्या नहीं होगी इसके बारे में बताइए, इसके बारे में किसी को भी मालूम नहीं है कि ये कितना बुरी तरीके से आगे बढ़ सकती है। अगर बहुत ज़्यादा इसने अपना भयानक रूप लिया तो शायद बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। चलिए, लड़ाई का तो हमें मालूम नहीं है, लेकिन ये भी मालूम है कि लड़ाई कितनी भी बड़ी हो एक ना एक दिन शांत हो ही जाती है, ठीक है। चलिए, तो हम यहाँ पर अगर हम बात करने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं सी डी एस एल, जो कि एक बहुत शानदार कंपनी है। इसके रिजल्ट आ चुके हैं, क्योंकि गिरावटें मिलती रहती हैं स्टॉक मार्केट के अंदर, लेकिन हमें मालूम होना चाहिए कि जहाँ पर गिरावट हो रही है वहाँ पर पैसा बन सकता है अगर कंपनी अच्छी है, उसके फंडामेंटल मजबूत हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें देखना है कंपनी ये, ठीक है। ये भी देखना है कि ये जो गिरा हुआ भाव है ये वैसे ही नहीं है, गिरा हुआ भाव इसलिए है क्योंकि इस कंपनी ने क्या दिया था, बोनस दिया था, ठीक है, स्प्लिट बोनस दिया था, ठीक है। तो अगर यहाँ पर हम देखते हैं तो मार्केट कैप देखेंगे यहाँ पर कि उनतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप इस कंपनी का देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मार्केट कैप छोटा ही है, ठीक है, लेकिन कभी ये साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर होता था, ऊपर की साइड में पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये इसने मार, मार दिया है ऑलरेडी ऊपर की साइड में, ठीक है। एडजस्टेड प्राइस है इसलिए आपको ये दिखाई दे रहा है। चलिए देख लेते हैं इस कंपनी के रिजल्ट्स कैसे आए हैं।
दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं, एक साल पहले इस कंपनी का कितना रेवेन्यू आता था, 207 करोड़ का, उसके बाद 214 करोड़, उसके बाद 241, उसके बाद दो सौ सत्तावन करोड़, उसके बाद अभी देखेंगे अभी के क्वार्टर में 322 करोड़ का इस कंपनी का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। बहुत अच्छी बात देखने को मिल रही है। अब देख सकते हैं नेट PROFIT कंपनी का 109 करोड़ का, उसके बाद 107 करोड़, 129 करोड़, 134 करोड़, अभी देखेंगे एक सौ बासठ करोड़ का नेट PROFIT देखने को मिल रहा है। Tyagi Trading Tips कभी आप ये नहीं बताते कि कोई कंपनी का मार्केट कैप कम है, हम कैसे उसको होल्ड कर लें लंबे समय के लिए। देखिए बड़ा ही सिंपल है, आप इतना ज़्यादा सबसे पहले देख लीजिए कंपनी वो टिकेगी क्या नहीं टिकेगी, उसका बिजनेस टिकेगा, जवाब है हाँ। उसका मार्केट कैप देख लीजिए, ठीक है, मार्केट कैप देख लीजिए, उसका थोड़ा प्राइस देख लीजिए सही हो, ठीक है, उसके बाद होल्ड कीजिए उस कंपनी को। समझ में बार बार दिक्कत परेशानी होती है, होल्ड करें क्या ना करें, मार्केट कैप प्लस प्राइस देखिए उसका, ठीक है, पिछले कितने समय में भागा है। चलिए प्राइस के साथ साथ ये भी देखना जरूरी, कहीं ऐसा ना हो कि प्राइस तो छोटा है उसने स्प्लिट बोनस दे दिया है, खासकर नए लोग बड़े परेशान रहते हैं। इन सारी चीज़ों पे आपको फोकस करना है, ठीक है। अब ये कंपनी का एक्चुअली प्राइस कितना, छब्बीस सौ रुपये का, दिखाई कितना दे रहा है इतना, समझ में आता है आपको। चलिए तो देखिए धीरे धीरे करके हम इस कंपनी का PROFIT देखते हैं पूरे पूरे साल का। इक्यावन करोड़ का था, ठीक है, उसके बाद पचास करोड़ हुआ, तैंतालीस करोड़ हुआ, इक्यानवे करोड़, उसके बाद सतासी करोड़, पूरे पूरे साल का बढ़ रहा है। एक सौ चार करोड़, एक सौ पंद्रह करोड़, एक सौ सात, दो सौ एक करोड़, तीन सौ पंद्रह करोड़, दो सौ छिहत्तर करोड़, चार सौ बीस करोड़। अभी देखेंगे पूरे क्वार्टर मार्च से मार्च तक का है ये, ठीक है, मार्च 2023 से लेके मार्च दो, हाँ, मार्च 2022 से लेके मार्च 2023, मार्च 2023 से लेकर अभी तक 533 करोड़ का हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि PROFIT धीरे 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 लगातार ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। इसके पीछे के कारण यही है कि लगातार नए नए डीमेट अकाउंट खुल रहे हैं। दूसरी बात यहाँ पर क्या चीज़ें देखने को मिल रही है, डीमेट अकाउंट के साथ साथ लोग कॉल पुट के अंदर काम करते हैं, बड़ा एक्टिव इस समय रह रहे हैं, एक्टिव अकाउंट की संख्या बढ़ती जा रही है। तो जितने ज़्यादा डीमेट अकाउंट खुलेंगे, जितना ज़्यादा लोग एक्टिव रहेंगे, उतना ही ज़्यादा जो बड़े-बड़े ब्रोकरेज, जो जितने भी बड़े-बड़ी ब्रोकर वाली कंपनियां हैं, जैसे कि एंजल वन की बात करें, जीरोधा, स्टॉक की बात करें, ठीक है, तो इनके अंदर क्या है कि लगातार क्लाइंट बढ़ रहे हैं और इनका PROFIT भी लगातार बढ़ रहा है। तो इनका PROFIT लगातार बढ़ने का मतलब ये है कि क्योंकि ये सारे क्लाइंट जो टॉप मोस्ट फाइव कंपनियां ब्रोकर वाली हैं वो सारी सी डी एस एल के अंदर आती हैं। एक एन एस डी एल है, एक सी डी एस एल है, दो ही डिपॉजिटरी हैं फिलहाल तो इंडिया में, ठीक है। तो जिसकी वजह से यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अच्छा खासा जंप आपको देखने को मिला। तो एक ये सिग्नल आपको मिल गया था, ठीक है। एक कंपनी और दिखाता हूँ इसी तरह की आपको, चलिए दोस्तों अगला शेयर यहाँ पर होगा डिक्सन टेक्नोलॉजी। इस कंपनी ने पहले कभी बोनस स्प्लिट दिया था, स्प्लिट के बाद ये शेयर बिल्कुल नीचे की साइड में पहुंच गया था, ठीक है। उसके बाद ये फिर एक बार और गिरावट होती है, अट्ठाईस सौ पहुंच जाता है। अट्ठाईस सौ से इसने जो ज़बरदस्त तेजी दिखानी शुरू करी है, चौदह पंद्रह हज़ार तक पहुंच गया शेयर ये। हाई देखिए कितना मारा है, पंद्रह हज़ार नौ सौ, सोलह हज़ार रुपये तक पहुंच गया सीधा सीधा, ठीक है। कितने से?
कितने से? अट्ठाईस सौ उनतीस, तीन हज़ार रुपये से सोलह सौ रुपये, मतलब चार पाँच गुना पैसा कर दिया है, ज़्यादा समय में नहीं किया है। आप देखेंगे कि डेढ़ साल में लगभग ये कर दिया है, ठीक है। और पाँच हज़ार पाँच हज़ार के भी अकॉर्डिंग कैलकुलेट करेंगे तब भी दो सौ परसेंट के रिटर्न दे दिए, ठीक है। कैसे कैलकुलेशन देखिए, तो बड़ा प्लेयर तो किसी शेयर को अगर पीछे पड़ेगा तो उसको भगाएगा भगाएगा, तेजी कर, करेगा उसके अंदर, ठीक है। फिलहाल आपको एक हिंट यहाँ पर मिल जाती है कि डिक्सन टेक्नोलॉजी के अंदर जो तेजी बन रही थी उसके अंदर आप कैसे पार्टिसिपेट करते। पहले तो कंपनी का बिजनेस बड़ा ही शानदार है, बड़ी बड़ी मोबाइल कंपनियाँ इसके साथ मिलकर मोबाइल बना रही हैं, ठीक है। इसके साथ मिलकर यही मैन्युफैक्चरिंग करती है, लेकिन टैग उनका लग जाता है। एक बड़ी कोई कंपनी है जो मोबाइल की कंपनी है, वो इससे मोबाइल बनवाती है, टैग अपना लगाती है, ब्रांड अपना नाम से अपने ब्रांड से बेचती है। मोबाइल की बात करें, LED TV, plasma TV, refrigerator, washing machine की बात करें, टेलीकॉम इक्विपमेंट की बात करें, बहुत सारा सामान ये कंपनी बना कर देती है, सीधा चाइना को टक्कर दे रही है। चाइना भी बाद में हारने के बाद चाइना वाली कंपनियां भी इसके साथ मिलके इंडिया के अंदर अब सामान बेच रही हैं, ठीक है। तो शी जिनपिंग अभी आप देखेंगे कि किस तरीके से मोदी से मिलते हुए नजर आ रहे हैं। जो बॉर्डर वाला इशू उसको धीरे धीरे सॉल्व करता हुआ नजर आ रहा। पूरी वर्ल्ड दुनिया भी यहाँ पर चौकन्ना हो चुकी है, बड़ी आ, कह सकते हैं कि बड़े संकट में है पूरी दुनिया की कैसे मतलब बिना लड़ाई के कैसे बॉर्डर के इशू को सोल्व कर लिया, ठीक है। तो बातचीत से भी बहुत कुछ देखने को मिलता है। बातचीत से अगर चाइना नहीं सुधरता तो क्या होगा फाइनली, बहुत सारी चीज़ें उसको नुकसान के अंदर जाएंगी, ग्लोबली उसको दिक्कत होगी। दूसरी बात, इतनी सारी कंपनियां विदेशों के अंदर जो कंपनियां काम करती हैं चाइना की, धीरे धीरे निकलती हुई नज़र आ रही है। एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जा रही है कि चाइना ऐसा काम करता है वैसा काम करता है, तो निगेटिव इम्पैक्ट लेके वर्ल्ड के अंदर अपना नाम नहीं कर पाएगा चाइना, ठीक है। तो इसलिए धीरे धीरे अपने सुधारना पड़ेगा अपना सारी चीज़ों को। यहाँ पर अगर बात करते हैं तो इस कंपनी के देखिए फंडामेंटल आप देखिए कि किस तरीके से पता लगाएं कि कोई कंपनी आगे भाग सकती है। तो दोस्तों डिक्सन टेक्नोलॉजी के अंदर 2013 में 3 करोड़ का PROFIT था, उसके बाद 14 करोड़, उसके बाद 13 करोड़, 43 करोड़, इसी तरीके से तो देखा जाता है, लेकिन कोई देखने की कोशिश नहीं करता। पैसा हर किसी को चाहिए, मेहनत किसी को नहीं करनी। उसके बाद 48 करोड़ का, उसके बाद 61 करोड़ का, 63 करोड़ का, उसके बाद देखिए 120 करोड़, 160 करोड़, ये 2013 से लेकर अभी तक हर साल का है। 190 करोड़, उसके बाद 255 करोड़ का, उसके बाद 375 करोड़, अभी देखेंगे 746 करोड़ का, लगातार बढ़ रहा है, PROFIT लगातार बढ़ रहा है। तो जितने भी शेयर आप देखेंगे जिनके अंदर अच्छी खासी तेजी बनी है, उनका PROFIT धीरे धीरे ऊपर की साइड में बढ़ा है। एक कंपनी और देखना चाहते हैं, चलिए दिखाता हूँ। तो शेयर का नाम है डीएलएफ। कोरोना वायरस में एक सौ तीस रुपये का शेयर था ये, कोई इसको पूछने के लिए तैयार नहीं था, सबने हार मान ली कि इस शेयर को नहीं खरीदना, एक सौ अड़तीस रुपये। उस समय सारे ही शेयर गिरे हुए थे, इसके अंदर भी गिरावट हुई, लेकिन रिसर्च अगर आप करने में कामयाब हो जाते, मेहनत करने में कामयाब हो जाते कि आगे आने वाले टाइम में इस कंपनी का बिजनेस टिका रहेगा, तो देखिए ऊपर के साइड में इस कंपनी ने नौ सौ सड़सठ रुपये का भाव यहाँ पर दिखाया है और नौ सौ सड़सठ का भाव दिखाने के बाद भी अभी मार्केट कैप सिर्फ 2 लाख करोड़ के आसपास ही है, वन पॉइंट टू लाख करोड़, ठीक है। तो मार्केट कैप सस्ता था उस समय, लोगों ने ध्यान लगाया, लेकिन सारी चीज़ें देखते नहीं हैं। अभी भी बहुत सारी कंपनियों के मार्केट कैप छोटे हैं, लेकिन हम देख के भाग जाते हैं कि ये कंपनी तो कभी भागेंगी नहीं। चलिए देखते हैं, चलिए इस कंपनी का किस तरीके से पूरे पूरे साल का PROFIT बढ़ा है। दोस्तों यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं, 2013 के अंदर छह सौ सड़सठ करोड़ का नेट PROFIT था, उसके बाद 590 करोड़ का, उसके बाद 507 करोड़, उसके बाद 305 करोड़, उसके बाद देखिए 708 करोड़ का, 708 करोड़ से सीधा 4477 करोड़ हो गया, कोई बीच में ज़्यादा पैसा आ गया होगा अदर इनकम से। उसके बाद 1314 करोड़ नुकसान थोड़ा सा, उसके बाद देखिए एक हज़ार तिरासी करोड़, एक हज़ार पाँच पाँच सौ करोड़ का, उसके बाद देखेंगे 2000 करोड़ का, 2700 करोड़ का नेट PROFIT, उसके बाद 3600 करोड़ का, ठीक है। तो पिछले 4-5 साल से लगातार इस कंपनी के अंदर ग्रोथ देखने को मिली, लेकिन देखे कौन, देखने का तो मन ही नहीं करता किसी का, बस पैसा कमाना है, ठीक है। तो इसके अलावा बहुत सारे शेयर्स हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर कवर करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।